तब तो कह रहे थे कि बहुत अच्छा।
Jyotiraditya Scindia अब इस वक्त सीधा आज तक पर हमारे साथ जुड़ रहे हैं। मैं आ रही हूँ आपके पास लौटकर।
मैं भी उनसे बात
Jyotiraditya Scindia जी, स्वागत है आपका आज तक पर। शुभ दिन आज का मध्य प्रदेश में आपके लिए साबित हुआ है और कुल मिलाकर जो आपके bjp में शामिल होने के बाद परिस्थिति बनी थी उसमें एक बड़ी सफलता।
हेलो।
जी ज्योतिरादित्य जी, आवाज आ रही है?
जी आवाज आ रही है अंजना जी।
बड़ी सफलता आप लोगों के लिए मध्य प्रदेश में, हालाँकि बिहार से भी अभी तक जो खबर आ रही है 125 पर आप आगे हैं, लेकिन जो परिस्थिति बनी थी आपके congress से हटकर bjp में जाने में, उसमें आज के उपचुनाव के नतीजों के बाद सफलता।
देखिए, इस सफलता के लिए अंजना जी मैं प्राथमिक तौर पर पे मध्य प्रदेश की जनता के समक्ष नतमस्तक हूँ और उसी के साथ भारतीय जनता पार्टी का एक एक कार्यकर्ता जिसने जी जान मेहनत के साथ भारतीय जनता पार्टी का कमल का फूल के झंडे को का परचम लहराने की कोशिश की है, उनके सशक्त प्रयास के लिए मैं दिल के गहराइयों से धन्यवाद अर्पित करना चाहता हूँ। और ये तभी संभव हो पाया है जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की यशस्वी नेतृत्व केंद्र में जेपी नड्डा जी के साथ और अमित शाह जी के साथ और स्थानीय स्तर पर प्रदेश में शिवराज सिंह जी की सरकार, उनकी नीतियाँ, उनकी योजनाएँ, साथ में हमारे संगठन के अध्यक्ष विष्णुदत्त शर्मा जी, संगठन मंत्री सुहास भगत जी और सारे हमारे जो नेताओं ने जी जान लगाया है, जैसे कि स्वतः का चुनाव हो, एकजुटता के साथ हम लोग लड़े हैं, उसी के आधार पर यह संभव हो पाया है। तो श्रेय पहले तो मध्य प्रदेश की जनता को तहे दिल से धन्यवाद और श्रेय bjp के आम कार्यकर्ता को और हमारे नेताओं को।
आपने सबका जी
सिंधिया जी, आपने इतना पसीना बहाया, थोड़ा क्रेडिट खुद भी तो रख लेते।
आपने सबका
देखिए, मैं एक कार्यकर्ता हूँ, जहाँ कार्यकर्ता का दायित्व होता है पसीना बहाना और कार्यकर्ता का दायित्व होता है जमीन पर रहकर उस माटी को माथे पे लगाकर सेवा भाव के आधार पर कार्य करना। और मैंने सदैव एक कार्यकर्ता के रूप में कार्य किया है। 20 साल जब मैं congress में भी था तब मैं कार्यकर्ता के रूप में कार्य करता था। आज भी भारतीय जनता पार्टी में मैं कार्यकर्ता के रूप में ही कार्यकर्ता कार्य करता हूँ और मैं अपना सौभाग्य समझता हूँ कि एक ऐसे दल का कार्यकर्ता हूँ जहाँ संगठन पूरी तरह से एक साथ मिलकर एक ही लक्ष्य के साथ कार्य करता है और वो लक्ष्य है सत्ता हासिल नहीं करना, लेकिन वो लक्ष्य है जनता का सेवा करना और जनता की विकास और प्रगति करना।
अपनी पुरानी पार्टी के इस हाल पर क्या कहेंगे?
देखिए अंजना जी, मैं अपना जीवन अतीत में व्यतीत नहीं करता, मैं अपना जीवन वर्तमान और भविष्य में व्यतीत करता हूँ। congress पार्टी अब मेरी अतीत है, उस पर टीका टिप्पणी करना, उनको कुछ अपने तरह से सलाह देना, ये मैं अपनी हैसियत नहीं समझता। उनको अपना घर देखना होगा, मुझे अपना घर देखना होगा। और भारतीय जनता पार्टी ने जिस एकजुटता के साथ जनता की सेवा के लिए अपने आप को समर्पित किया है, उसी के आधार पर जनादेश मिला है और इस जनादेश के आधार पर जनता की सेवा करना, उनकी आशा अभिलाषाओं पर खड़ा उतरना, यही हमारी सबसे बड़ी चुनौती है।
उन्होंने तो आप पर टिप्पणी करने से लेकिन कभी परहेज नहीं किया।
लेकिन बहुत सारे पॉलिटिकल पंडित जो है,
महाराज कहकर हर तरीके से congress ने तो आक्रमण किया।
देखिए देखिए अंजना जी, जिंदगी में जिंदगी में उनको अपना कर्म करना है, मुझे अपना कर्म करना है।
हाँ।
अटल बिहारी वाजपेयी जी ने एक समय में कहा था कि जिंदगी में जो भी मिले वो भी सही और ये भी सही, और वही मैं मानता हूं। वे अपना कर्म करें, अगर उनका कर्म है हमको गाली देना, उनका कर्म है हमें नाम बुलाना, तो वो अपना काम करें। और जनता ने स्पष्ट कर दिया, कह दिया है कि जनता क्या चाहती है, और जनता का जनादेश के आधार पे ही हम लोग अपना जीवन ज्ञापन करते हैं और जनता को नतमस्तक होकर हम अपनी सेवा भाव के आधार पर कार्य करते हैं।
सिंधिया जी, आज तक ने जो एग्जिट पोल किया था मध्य प्रदेश के उपचुनाव को लेकर, उसमें हमने bjp को 18 सीटें बताई थी और इस वक्त पार्टी 19 सीटों पर जीत हासिल करते हुए दिख रही है। तो एग्जिट पोल एग्जैक्ट पोल साबित हुआ और प्रदीप गुप्ता हमारे साथ हैं यहाँ, जिन्होंने पोल किया था, वो आपसे सवाल पूछना चाहते हैं। पूछिए गुप्ता जी सवाल।
नमस्कार प्रदीप जी।
सिंधिया जी बधाई हो, आप इस जीत का श्रेय जैसे आपने बताया इतने सारे नेताओं का, केंद्र के और राज्य के और कार्यकर्ताओं का और मध्य प्रदेश की जनता का, आप सबसे बड़ा श्रेय किसको देना चाहेंगे इस जीत का?
सबसे बड़ा श्रेय मैं अगर किसी को देना चाहता हूं तो मैं मध्य प्रदेश की जनता को देता हूं और उसी के साथ मैं मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता को देता हूं। और अंत में हम लोग जनसेवकों के नाते जनता की सेवा के लिए समर्पित हैं और कार्यकर्ताओं के आधार पर ही हम लोग वो सेवा संपन्न कर पाते हैं। और जब इन दोनों का इन, जब इन दोनों का संगम हो और इन दोनों का मिलाप हो तो फिर हमें उस सेवा करने का मौका दिया जाता है जनता के द्वारा।
राज्यसभा जी, राज्यसभा सांसद तो आप बन गए ज्योतिरादित्य जी, लेकिन इसके आगे क्या? क्योंकि आपने तो बाजी पलटी थी ना bjp के लिए मध्य प्रदेश में। Jyotiraditya Scindia को इसके आगे क्या मिलेगा?
देखिए अंजना जी, आप मुझे शायद इतने लंबे समय से नहीं जानती, लेकिन मेरे जिंदगी में सदैव एक ही लक्ष्य रहा है और वो लक्ष्य रहा है जनसेवा। और राजनीति मेरे लिए केवल एक माध्यम है उस लक्ष्य की पूर्ति करने के लिए। मैंने कभी जिंदगी में ना मैं कुर्सी के दौड़ में ना नाम प्लेट के दौड़ में मैं कभी रहा हूं। और 2018 में भी आपने ये शायद देख लिया होगा, जब congress ने चुनाव जीता था और पीसीसी का अध्यक्ष का समय आया था नमोनीत करने के लिए congress के अंदर। तो मेरी सेवा की सोच और विचारधारा है। भारतीय जनता पार्टी का मैं एक आम कार्यकर्ता हूं और मैं अपना सौभाग्य समझता हूं उस आम कार्यकर्ता के आधार पर उस दायित्व का निर्वाह करते हुए उसी सेवा भाव के आधार पर मैं कार्य करूंगा।
लेकिन सिंधिया जी, आखिरी समय congress में जो आपका रहा उसमें कमलनाथ जी और Digvijay Singh जी के साथ परिस्थिति को लेकर जिस तरह की बातें हुई, क्या शिवराज जी के साथ वो सारी समस्याएं दूर हो गई हैं?
देखिए, मैं स्पष्ट कहना चाहता हूँ कि जब सरकार हमारी बनी थी, आ, आ, मैंने अपना पूर्ण ताकत और सभी ने अपना पूर्ण, सभी कार्यकर्ताओं ने अपना पूर्ण ताकत झोंका था और जनता का भी भरपूर आशीर्वाद मिला था। पर जो जनादेश मिला था वो वल्लभ भवन को भ्रष्टाचार का अड्डा बनाने का जनादेश नहीं था। वो विकास और प्रगति की वचन पत्र को फाड़ के इतिहास के कचरे के डब्बे में डालने के लिए जनादेश नहीं मिला था। और जब इन विषयों को मैंने उठाया था तो मुझे स्पष्ट रूप से कहा गया कि सलाह दी गई एक्चुअली कमलनाथ जी के द्वारा कि सड़क पे उतर जाओ, तो मैं सड़क पे उतर गया। दो ऑप्शंस होते हैं व्यक्ति के सामने, या तो आप मूक दर्शक के रूप में खड़े रहो और ये सब देखते रहो, और या तो आप अगर जनता के हित में कार्य करोगे तो अगर सड़क पर उतरना पड़े तो उतरो आप। और आज जनता ने स्पष्ट कर दिया है कि मध्य प्रदेश में कौन, जो शब्द इस्तेमाल इन्होंने किया है कि कौन गद्दार हैं, और मध्य प्रदेश में अगर कोई गद्दार है तो केवल दो हैं और उन दोनों का नाम है Mr Kamalnath और मिस्टर Digvijay Singh. ये जनता ने स्पष्ट कर दिया है। और जहाँ तक पूर्व नेता प्रतिपक्ष ने कहा था कि अगर एक भी सीट bjp जीतती है तो वे वनवास लेंगे, मैं उनसे निवेदन करना चाहता हूँ कि अब जो bjp 20 सीट जीती है, वनवास कृपा करके न लें। जितने दिन वे राजनीति में रहेंगे उतनी ज्यादा तरक्की bjp करेगी।
यहाँ पर तो सीधे आप निशाना साधते हुए इन दोनों ही नेताओं पर दिखाई दे रहे हैं। लेकिन अब अगला सवाल, चूँकि bjp आपकी सरकार पूरी तरह से सेफ हो गई है मध्य प्रदेश में, ऐसे में वो तीन कौन से बड़े काम आप करवाना चाहते हैं जिसके जरिए मध्य प्रदेश आगे बढ़े? क्योंकि आपकी भी एक अपनी सोच है जिसको लेकर कमलनाथ के साथ आपकी नहीं बन पाई थी, लेकिन शिवराज सिंह चौहान के मुझे वो दिन भी याद है जब bjp में शामिल होने के बाद आप मध्य प्रदेश पहुँचे, उनके घर पर रात में डिनर किया, साधना जी की ओर से खुद वहाँ पर खाना सर्व किया गया था। तो ये जो पर्सनल रिलेशनशिप आप दोनों का है उसके जरिए मध्य प्रदेश आगे बढ़ेगा, वो तस्वीर तो दिख गई, लेकिन एमपी को आगे ले जाने के लिए क्या है सोच आपकी, क्या करना चाहते हैं आप?
देखिए, हमारी सोच स्पष्ट है। शिवराज सिंह जी मुख्यमंत्री जी हैं, उनके नेतृत्व में मैं काम कर रहा हूँ, उनके साथ मिलकर काम कर रहा हूँ और मैं अपना सौभाग्य समझता हूँ, क्योंकि पूर्व में अंजना जी हम लोगों के माध्यम अलग थे, पर हम लोगों का लक्ष्य एक ही था। उनका लक्ष्य भी विकास और प्रगति है, जनता की सेवा है, मेरा भी लक्ष्य वही है। अब हम दोनों मिलकर काम कर रहे हैं और हमारा लक्ष्य एक ही है कि गरीबों का उत्थान हो, मध्य प्रदेश में औद्योगिकरण हो, रोजगार के अवसर उत्पन्न हो पाए और उसी के आधार पर तेजी के रफ्तार से जो मध्य प्रदेश भारत के हृदय स्थल में स्थापित है, एक वास्तविक तौर से एक आर्थिक शक्ति के रूप में भी उभरे। और इसी सोच विचारधारा के साथ हमने पिछले छह महीनों में भी कार्य किया है। चाहे आप देखें कृषि के क्षेत्र में, जहाँ रिकॉर्ड खरीदगी गेहूँ की हुई है, असली तौर पर हम लोग ने पंजाब को भी पराजित किया है।
जी।
1.3 लाख मैट्रिक टन गेहूं का की खरीदगी की गई है, जो पूरे देश में एक नंबर पर है।
जी।
सैंतीस लाख लोगों को राशन की प्रक्रिया के साथ हमने जोड़ा है। कई नई योजनाएं हम लोग ने शुरू की हैं।
हाँ।
प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के साथ मुख्यमंत्री किसान सम्मान निधि चार हजार रुपए हमने जोड़ा है ताकि एक एक किसान को दस हजार रुपए मिले।
जी।
तो अनेक योजनाओं को हमने शुरुआत की है और विकास और प्रगति की ये गाथा शिवराज सिंह जी के नेतृत्व में आगे भी चलेगी, इसका मुझे पूरा विश्वास है।
हाँ। ठीक है सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपको और बधाई आज के इन नतीजों पर। धन्यवाद आपका ज्योतिरादित्य जी।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद।